आज हम माँ mansa devi मूर्ति आपको दर्शन करा पाएंगे इस वीडियो के माध्यम से। आप बहुत भाग्यवान हो, घर में बैठ के mansa devi माँ दर्शन हो पा रहा है हमारे वीडियो के माध्यम से। आज का वीडियो haridwar सीरीज़ का अंतिम चरण है। पिछले वीडियोस में हम चंडी देवी, अंजना देवी मंदिर, उनके हिस्ट्री, ब्रह्माकुंड, हर की पौड़ी और गंगा आरती डिटेल्स में दिखाए थे। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में haridwar सीरीज़ के बाकी वीडियोस का लिंक मिल जाएगा आपको। haridwar प्लान करने से पहले बाकी वीडियोस ज़रूर देखें, आपको ज़रूर मदद होगी। आज के वीडियो में आपको mansa devi mandir, haridwar के बाज़ार दिखाएंगे। हम क्या खाए लंच पे वो भी बताएंगे। उसके साथ साथ हम रोपवे चार्जेस और haridwar घूमने का आसान तरीका भी बताएंगे। आप अगर एक दिन में haridwar घूमना चाहते हो तो हमारे तरह एक दिन का टूर प्लान कीजिए। रास्ता भी है यहाँ पे, पैदल मार्ग भी है और ये रोपवे भी है, तीन रास्ता है।
रोपवे भी है,
तो जिनके
लेकिन चंडी देवी मंदिर का सिर्फ रोपवे है और पैदल है, बाइक का और कार का वहाँ पे रास्ता नहीं है।
जिनके पास टाइम नहीं है और जिन जिनका फिज़िकल एक्टिविटी बहुत कम होता है वो लोग चेयर कार में ही आना चाहिए, मतलब रोपवे में ही आना चाहिए, क्योंकि रास्ता काफ़ी स्टीफ है यहाँ पे, उठने में थोड़ा वक्त भी लगेगा। तो जिन लोगों के पास टाइम कम है तो रोपवे, और ये और अलग तरीके का एक्सपीरियंस भी है रोपवे।
हम्म
हर जगह में आपको रोपवे नहीं मिलेगा।
देखो कितना बढ़िया दिख रहा है haridwar,
कितना सुंदर लग रहा है। हम अभी अभी हर की पौड़ी से आए,
हर की पौड़ी
इतना ऊंचाई से पूरा haridwar दिख रहा है।
मंदिर।
रोपवे से मंदिर दर्शन करो आप।
तो ये बंदर है।
हम स्टार्ट किए थे चंडी देवी मंदिर से, फिर अंजना देवी मंदिर दर्शन किए। मंदिर दर्शन करने के बाद हम रोपवे से नीचे उतरे। वहाँ पे कैंटीन में दोपहर का भोजन किए हम। खिचड़ी, डोसा, इडली, पोहा और मिनी थालीज मिलती है। हम मसाला डोसा के साथ हमारा दोपहर का भोजन समाप्त किए। आप हर की पौड़ी बाज़ार में भी भोजन कर सकते हो।
उसके बाद हम mansa devi mandir दर्शन किए। चंडी देवी और mansa devi mandir के बीच में लगभग तीन से चार किलोमीटर की दूरी है। दिन के अंतिम चरण में हम हर की पौड़ी पहुँचे और माँ गंगा जी की आरती में शामिल हुए। कहीं पे बोला जाता है mansa devi भगवान शिव जी के कन्या हैं, कहीं पे बोला जाता है mansa devi वासुकी नाग के बहन हैं, इसीलिए mansa devi को नागों के देवी भी बोला जाता है। mansa devi mandir बिलवा पर्वत में है। बिलवा पर्वत शिवालिक हिमालय के एक अंश है। बिलवा पर्वत में है, इसीलिए mansa devi mandir का और एक नाम है बिलवा तीर्थ। hindi में मनसा नाम का अर्थ है तमन्ना, इसीलिए बोला जाता है श्रद्धालु भक्त के हर तमन्ना यानी मन्नत पूरी होती है mansa devi दर्शन करने से। मंदिर सुबह पाँच बजे से लेके शाम को नौ बजे तक खुली रहती है, लेकिन दोपहर बारह बजे से लेके दो बजे तक मंदिर बंद रहती है। इसीलिए मनसा मंदिर दर्शन करने के लिए प्लान आपको लंच के बाद ही करना चाहिए।
હવે તો ઈઝી, એમાં જાય છે ને ગાડીઓ.
बालों का हालत देखो। <laughs>
देखिए नीचे जा रहा है रोपवे से,
शाम शाम को पाँच बज रहा है और हम लोग अभी नीचे की तरफ जा रहे हैं।
बढ़िया दिख रहा है एकदम हरिद्वार।
अभी थोड़ी देर में सनसेट हो जाएगा, और लेकिन यहाँ इस मोमेंट पे यहाँ से पूरा आसपास जो दिख रहा है ना, एकदम जैसे लग रहा है डिवाइन एक्सपीरियंस है।
મને એમ કે યાર પેલું કોણ હશે? હા, એની જોડે બાઈક લેવડાવી દે પેટ્રોલ પુરાઈ.
बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत बहुत शांत है, सुंदर है, पूरा जंगल है, बड़े बड़े पेड़ और पहाड़ के ऊपर mansa devi का मंदिर एक अपने आप में ही एक अलग चीज़ लग रहा है। बहुत अच्छा एक्सपीरियंस है। आज का दिन बहुत अच्छा गया है ना।
हम्म
हाँ, ये वाला जो रास्ता है ये पैदल का, पैदल या गाड़ी से, गाड़ी का रास्ता है, ये पैदल का भी रास्ता।
ये गाड़ी का रास्ता है। देखो सनसेट भी दिख रहा है यहाँ पे, सनसेट भी दिख जा रहा है।
ઉતરીને સીધા હવે તો જ જવાનું, છ વાગે આરતી થાય ને, સવા છ.
आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बेल आइकन को भी प्रेस करना ना भूलिए। आज यहाँ पे ही ख़त्म करते हैं, फिर मिलेंगे अगले वीडियो के साथ। तब तक के लिए खुश रहिए और सबको खुशियों से भर दीजिए।